जय राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथियों, आज बात कर लेते हैं होलिका दहन की, यानी कि अगर होली की सीरीज चल रही है और होलिका दहन की बात ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। होलिका दहन के समय हम ऐसी क्या वस्तु होली में डालें कि हमारी सारी परेशानियां जलकर राख हो जाए, सारे कष्ट जलकर राख हो जाएं, सारे दुख, सारी बीमारी, सारी परेशानी जलकर राख हो जाए। आज की वीडियो में यही जानकारी लेकर मैं आपके बीच। चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं। बात कर रहे हैं होलिका दहन की, बात कर रहे हैं होली की रात्रि की। होलिका दहन का शुभ मुहूर्त पहले मैं आपको बता दूं। होलिका दहन का शुभ मुहूर्त जो है इस बार बहुत लेट का है, यानी कि रात्रि ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक का है। तो इसी दौरान होली का दहन किया जाएगा। जिनके घर के आसपास होली लगती है तो कहते हैं होली, जलती हुई होली के दर्शन करने मात्र से भी आपके कष्टों का निवारण हो जाता है। गर्भवती स्त्रियां या वो बच्चियां जो जिनकी शादी को भी एक साल नहीं हुआ, उन्हें जलती हुई होली नहीं देखनी चाहिए। तो अब बात ये कर लेते हैं कि होली की रात, देखिए होली की रात हो गई, पूर्णिमा की रात, दिवाली की रात यानी अमावस्या की रात, यानी कि पूर्णिमा की रात्रि, अमावस्या की रात्रि बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। शिवरात्रि और जन्माष्टमी वाली रात्रि, मतलब यूं तो बहुत सारी रात्रि हैं जो बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती हैं, वर्ष में एक बार आपको मिलता है। लेकिन खास तौर पर होली और दिवाली की बात करूं तो जितने भी आप अपनी परेशानियों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो होली और दिवाली की रात्रि में कुछ उपाय विशेष रूप से बताए जाते हैं, कुछ ज्योतिषीय उपाय करवाए जाते हैं, जिससे कि आप अपनी परेशानियों से काफी हद तक छुटकारा पा लेते हैं। कहा जाता है कि होली की जब अग्नि जलती है, जिसमें कि प्रहलाद जिंदा बच जाते हैं और होलिका जिसे कि ना जलने का वरदान था वो जल जाती है, तो आप समझ सकते हैं कि इसकी कितनी महिमा है, अद्भुत महिमा है। तो इस दौरान आपको क्या करना चाहिए, ये कार्य चुपचाप करिएगा। जेंट्स लोग कर लेंगे इस कार्य को, महिलाएं अगर नहीं कर पाएंगी तो जेंट्स कर लेंगे। एक सूखा नारियल लीजिएगा। अब देखिए तीन तरह के नारियल होते हैं, एक तो जटा वाला नारियल, एक होता है गोला इतना सा जिसकी आप मिठाई बनाते हो घिस घिस कर, पीस पीस कर, ठीक है। एक होता है सूखा नारियल जिसे कहते हैं, जिसे बजाओ तो उनके टक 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 की आवाज आती है। अगर आप उसे बजाएंगे तो टक टक, यानी कि उस खोपड़े के अंदर एक सूखा हुआ नारियल होता है जो टक टक बजा करता है। जो जटा वाला नारियल होता है उसे हिलाते हैं, ऐसे करके देखते हैं, उसके अंदर पानी बसता है, वो हो गया जटा वाला नारियल, ठीक है। और गोला तो वो गोला ही है जिसको यूज करते हैं, लेकिन मैं बात कर रही हूँ सूखे नारियल की। सूखे नारियल की पहचान बनाओ, ऐसे करोगे टक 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 बोलेगा, ठीक है।
एक वो वाला सूखा नारियल लेकर आना है, थोड़ी सी काली सरसों लेकर आनी है और थोड़े से काले तिल लेकर आने हैं। शाम का समय होना चाहिए जिस समय होलिका दहन हो, उससे पहले आप अपने घर के जितने भी जेंट्स हैं, मुखिया हैं, सिर से वो नारियल, आप एक काम करिएगा, उस नारियल के ऊपर ना कोई धागा बांध लीजिएगा, चाहे कलावा ही बांध लीजिएगा, उसमें एक पुड़िया में काले तिल और एक पुड़िया बनाकर कागज की <coughs> सॉरी, और आप उसमें धागे के अंदर उसको लगा लीजिएगा, ठीक है। एक ऐसे जैसे ये है मान लो नारियल, इसके चारों ओर आपने धागा लपेटा या कलावा लपेटा, उसके अंदर आपने दोनों पुड़िया लगा दी, एक काले तिल की एक काली सरसों की। उसको एंटी क्लॉकवाइज आपको सात बार सिर से उतार देना है, ठीक है। अगर घर में तीन पुरुष हैं या बच्चा भी है, बड़े भी हैं, जितने भी हैं, एंटी क्लॉकवाइज सात सात बार सबके सिर से उतार देना है और ले जाकर जलती होली में डालकर सात परिक्रमा करनी है। और सात परिक्रमा करने के बाद वहीं खड़े होकर हाथ जोड़कर आपको अपनी परेशानियां बतानी, क्या क्या आपकी परेशानी, और आपको ऐसा लगना चाहिए अंदर से, ऐसे भाव आने चाहिए कि ये मेरे जीवन के सारे कष्ट, सारे दुख, सारी परेशानियां अब इस होली की अग्नि में जलकर दहन हो रहे हैं, जलकर भस्म हो रहे हैं, जलकर राख हो रहे हैं। सारे दुख, सारे कष्ट, सारी तकलीफ। इन्हीं भावों के साथ जलती अग्नि में कार्य कर लीजिए। अब यहाँ पर एक और मेरे पास क्वेश्चन आ जाएगा, पहले ही बता दूं कि अगर हमारे आसपास होली नहीं जलती हो तो हम क्या इस उपाय को कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो। वैसे तो होली के दहन का ही ये उपाय है, जलती अग्नि का ही ये उपाय है। 99.9% आपको ऐसे ही करना है। माइनस वन परसेंट की बात कर रही हूँ, अगर सब ऐसा करेंगे तो नहीं चलेगा। ढूंढिए कहाँ होलिका दहन हो रहा है, ऐसा कोई शहर, ऐसा कोई गांव नहीं है जहाँ होलिका दहन ना होता हो। आप अपना कोई व्हीकल लेके चले जाइएगा। अगर परेशानियों से निजात पानी है तो थोड़ी सी तो परेशानी उठानी पड़ेगी, ठीक है। और अगर परेशानियों से निजात भी आप चाहें और आप कोई परेशानी उठाना भी ना चाहें, यानी कि कोई कष्ट ना करना चाहें, यानी कि कोई एफर्ट ना डालना चाहें, तो फिर तो नहीं हो पाता है ना। तो फिर भी जो मेरे बच्चे बाहर रहते हैं, अब्रॉड में रहते हैं, कहीं रहते हैं, उनके लिए बता दे रही हूँ कि आप जो होलिका दहन का मैंने आपको मुहूर्त बताया है, उस समय में सेवन टाइम एंटी क्लॉकवाइज सिर से घुमाकर वो नारियल और काली सरसों और काले तिल जिस तरह से बताया उस विधि से करके फिर आपको उसे जल प्रवाह करना है। अब आप सोच लीजिए आपके लिए क्या उत्तम रहेगा, वही करिए। परेशानियां ज़्यादा अच्छी हैं या ये उपाय कर लेना ज़्यादा अच्छा है? ये उपाय कर लीजिए, वर्ष भर परेशानियां झांकेंगी भी नहीं आपके घर में, आपके जीवन में, आपके परिवार में। तो आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। मिलती हूँ एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि कर भला तो हो भला, अंत भले का भला। और इस तरह के तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन का बटन प्रेस करिएगा, जिससे सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और कमेंट बॉक्स में अपने इष्ट देव का स्मरण करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ईश्वर आपकी मदद करे।